Hello friends and my student, human anatomy and physiology one जिसका कि subject code B P one zero one T है, उसके यूनिट फाइव के कार्डियोवेस्कुलर सिस्टम में एक काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक Cardiac Output के बारे में आज हम लोग बात करेंगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम में, शॉर्ट में भी इस पर क्वेश्चन आ सकता है, वाइवा वगैरह में भी आपसे Cardiac Output क्या होता है उसको पूछा जा सकता है। तो इस वीडियो में हम लोग Cardiac Output क्या होता है उसके बारे में बात करेंगे और Cardiac Reserve के बारे में बात करेंगे। मेरा नाम है डॉक्टर महंताब सिंह। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अगर हम लोग Cardiac Output के बारे में बात करते हैं तो इसके पहले के वीडियोस में हम लोगों ने कार्डियोवेस्कुलर सिस्टम में हार्ट की एनाटॉमी और फिजियोलॉजी के बारे में बात कर लिया है। तो वो वीडियोस अगर आपसे मिस हो गए हैं तो उसकी लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ पे जाके आप उनको भी देख सकते हैं। और जो हमारा सब्जेक्ट है Human Anatomy and Physiology one, इसकी प्लेलिस्ट की लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ पे जाके आप इसके पहले के जितने भी वीडियोज़ हैं उनको देख सकते हैं। हर एक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको पीडीएफ की लिंक मिल जाएगी, वहाँ पे जाके आप पीडीएफ को भी डाउनलोड कर सकते हैं और अपने नोट्स वगैरह प्रिपेयर कर सकते हैं। तो आज हम लोग सबसे पहले जिस टॉपिक के बारे में बात करेंगे वो है Cardiac Output. तो आउटपुट क्या होता है इसके बारे में तो आपको आइडिया होगा ही। अगर कोई भी पंप है, इक्विपमेंट है, वो पर यूनिट टाइम में कितने फ्लूइड को फ्लो कराता है या उससे कितना प्रोडक्ट बाहर निकलता है, वही उसका आउटपुट कहलाता है। तो इसी तरीके से जो हमारा हार्ट है वो भी एक पंप की तरह काम करता है, जो कि ब्लड को हमें पंप करते हुए देखने को मिलता है। और हार्ट हमारे ब्लड को पर यूनिट टाइम में कितना पंप करता है वही सिंपली Cardiac Output कहलाता है। तो सबसे पहले हम लोग इसके थोड़ा इंट्रोडक्शन के बारे में बात करेंगे, फिर इसकी डेफिनेशन और इक्वेशन वगैरह के बारे में बात करेंगे कि अगर क्वेश्चन पाँच नंबर में आता है तब भी आप, या सात नंबर में आता है तब भी आप इसको आसानी से, आपके पास पर्याप्त मैटर रहे। और अगर क्वेश्चन दो नंबर में भी आता है तब आप इसकी डेफिनेशन और इक्वेशन को लिख के काम चला सकते हैं। तो हम लोग इसकी तैयारी सात नंबर के हिसाब से भी करेंगे और दो नंबर के हिसाब से भी करेंगे। तो सबसे पहले अगर इसके इंट्रोडक्शन को देखें तो इसके पहले भी हम लोगों ने बात किया कि हार्ट हमारा, उसके अंदर ऑटोरिथमिक फाइबर्स होते हैं, मतलब हमें हार्ट इंडिपेंडेंटली स्वतंत्र रूप से बीट होते हुए, धड़कते हुए इन ऑटोरिथमिक फाइबर्स के कारण देखने को प्राप्त होता है। तो हार्ट को किसी बाहरी स्टिमुलेशन की आवश्यकता नहीं होती है बीट होने के लिए। हार्ट में स्टिमुलेशन खुद से जनरेट होता है, प्रोपोगेट होता है, जिससे हमें हार्ट अपने आप ही धड़कते हुए देखने को प्राप्त होता है और ये इन ऑटोरिथमिक फाइबर्स के कारण होता है। लेकिन हमारे बॉडी के थ्रू आउट जो और इवेंट्स होते रहते हैं वो वही हमारे हार्ट के इस ऑपरेशन को हमें गवर्न करते हुए देखने को मिलते हैं, हार्ट बीट को इन्फ्लुएंस करते हुए देखने को प्राप्त होते हैं। लाइक अगर हम लोग कुछ हार्ड वर्क कर रहे हैं, कुछ हम लोग अगर एक तरह से पढ़ रहे हैं, इवन अगर हम लोग सो रहे हैं और उसमें कोई सपना देख रहे हैं, तो क्या हुआ, हमारा जो ब्रेन है उसको और बॉडी के सेल्स हैं उनको ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट जैसे ही ज़्यादा होगी तो क्या होगा कि हार्ट हमें तेज़ी से वर्क करते हुए देखने को प्राप्त होगा। वो वहाँ पे ऑक्सीजन की जो रिक्वायरमेंट है उसको फुलफिल करने के लिए हमें तेज़ी से धड़कते हुए देखने को प्राप्त होगा। तो आइए अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं तो हमारे बॉडी की जितनी भी सेल्स होती हैं उनकी हेल्थ और लाइफ को मेंटेन रहने के लिए हर एक मिनट हमें एक सर्टेन अमाउंट ऑक्सीजनेटेड ब्लड की उनको रिक्वायरमेंट होती है। तो जब उनके अंदर हर एक जो मिनट में एक निश्चित अमाउंट ऑक्सीजनेटेड ब्लड पहुंचता है तो हमारे बॉडी की हल्स हर सेल की हेल्थ और लाइफ हमें मेंटेन देखने को प्राप्त होती है। अब जो हमारी जो सेल्स हैं अगर उनकी मेटाबॉलिकली वो एक्टिव हो जाते हैं, लाइक जब हम लोग एक्सरसाइज वगैरह करते रहते हैं तो हमारी सेल्स की जो होती है मेटाबॉलिक एक्टिविटी वो बढ़ जाती है, तो वहाँ पे उसको ज़्यादा ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट होती है, तो वो हमारे ब्लड से ज़्यादा ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट उसमें हमें होते हुए देखने को मिलती है। और जब हम लोग इसके अगेंस्ट जब रेस्ट की कंडीशन में होते हैं, आराम करते रहते हैं, तो हमारा जो है सेलुलर मेटाबॉलिक नीड वो हमें रिड्यूस होते हुए यहाँ पे देखने को मिलती है। बॉडी की सेल्स को कम ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट होती है, जिससे कि हमारे हार्ट हार्ट का जो लोड है वो हमें कम होते हुए देखने को प्राप्त होता है। तो हमारे जो हमारी बॉडी है उसमें जो इवेंट्स हो रहे हैं वो हमारे यहाँ पे हार्ट रेट को इन्फ्लुएंस करते हुए देखने को प्राप्त होते हैं। अब अगर हम लोग Cardiac Output क्या होता है उसकी जो डेफिनेशन है उसके बारे में बात करते हैं, तो अगर एग्जाम में जो क्वेश्चन है वो दो नंबर में आएगा तब आपको यहाँ से स्टार्ट करना है, तो उसकी डेफिनेशन आपको इस प्लेस पे लिखना पड़ेगा और आपको उसकी इक्वेशन वगैरह को यहाँ पे लिखना पड़ेगा। तो सबसे पहले अगर हम लोग Cardiac Output की डेफिनेशन को देखें तो Cardiac Output जिसको हम लोग सी ओ से इंडिकेट करते हैं वो क्या होता है? Cardiac output is the volume of blood ejected from the left ventricle और right ventricle into the aorta and pulmonary trunk. तो जो लेफ्ट वेंट्रिकल है उससे जो ब्लड बाहर निकलता है वो आओर्टा में हमें जाते हुए हमें देखने को मिलता है, और जो हमारा राइट वेंट्रिकल है उससे जो ब्लड बाहर निकलता है वो पल्मोनरी ट्रंक में हमें जाते हुए देखने को मिलता है। तो हर एक मिनट में हमारे किसी एक वेंट्रिकल से कितना वॉल्यूम ब्लड इजेक्ट होते हुए बाहर निकलते हुए देखने को मिल रहा है, उसी को हम लोग Cardiac Output भी बोलते हैं। तो अगर यहाँ पे आप ये जो लाइन है उसमें कंफ्यूज हो रहे हैं तो इस तरीके से भी आप इसको लिख सकते हैं कि cardiac output is the volume of blood ejected from each ventricle per minute. तो हर मिनट में हमारे हर एक वेंट्रिकल से कितना वॉल्यूम ब्लड इजेक्ट होता है उसी को हम लोग Cardiac Output कहते हैं। अब अगर हम लोग इसके इक्वेशन के बारे में बात करते हैं तो हर एक मिनट में कितना ब्लड एक वेंट्रिकल से बाहर निकल रहा है वो Cardiac Output है। तो इसको अगर हमें सिंपली कैलकुलेट करना है तो हम इस तरीके से कैलकुलेट कर सकते हैं कि किसी एक वेंट्रिकल से एक बार जब वो हार्ट बीट होता है तो कितने ब्लड को बाहर निकालता है, अगर उसको कैलकुलेट कर लें, और हमारा हार्ट एक मिनट में कितनी बार बीट हो रहा है उसको अगर हम लोग कैलकुलेट कर लें और उनको मल्टीप्लाई कर दें तो हम लोग आसानी से एक मिनट में कितना एक वेंट्रिकल से ब्लड बाहर निकल रहा है Cardiac Output है उसको हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं। तो अगर इसकी इक्वेशन को देखें तो cardiac output is equal to the stroke volume into heart रेट। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन आता है स्ट्रोक वॉल्यूम क्या होता है। तो अगर हम लोग आसान तरीके से कहें तो स्ट्रोक वॉल्यूम हमारे ब्लड का वो वॉल्यूम होता है जो कि एक बार जब हमारा वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होता है, एक बार जब वेंट्रिकल जब धड़कता है, हार्ट हमारा धड़कता है, तो उस कंडीशन में कितना ब्लड वॉल्यूम इजेक्ट हो रहा है, बाहर निकल रहा है, वो हमारा स्ट्रोक वॉल्यूम कहलाएगा। और हार्ट रेट क्या होता है, हार्ट रेट हमारा है कि एक मिनट में हमारा हार्ट कितनी बार धड़कता है, बीट होता है, वो हमारा हार्ट रेट कहलाता है। तो इन दोनों को जब मल्टीप्लाई कर देंगे तो वो हमारे Cardiac Output के इक्वल होगा। तो इक्वेशन क्या हो जाएगी, cardiac output is equal to stroke volume into heart rate. Cardiac output का मात्रक क्या है, M L per minute. Stroke volume का मात्रक है एम एल पर बीट और हार्ट रेट का मात्रक है बीट पर मिनट। तो आइए अब हम लोग इसको, इसकी जो इक्वेशन है, कैलकुलेशन है, अगर उसको देखें तो अगर हम लोग एक रेस्टिंग एडल्ट के बारे में बात करते हैं, कोई एडल्ट जब आराम की कंडीशन में होता है, कोई खास काम नहीं कर रहा है, तो उस कंडीशन में उसका जो एवरेज स्ट्रोक वॉल्यूम है वो कितना है, 70 एम एल पर बीट। मतलब उसका स्ट्रोक वॉल्यूम एक बीट में 70 एम एल ब्लड उसका हमें बाहर निकलते हुए देखने को मिल रहा है। और उसका हार्ट रेट कितना होता है, ये है 75 बीट पर मिनट। तो एक मिनट में हम उसका हार्ट 75 बार हमें धड़कते हुए देखने को मिल रहा है। तो इन दोनों को जब मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा यहाँ पे जो Cardiac Output है वो क्या हो जाएगा, that is the 70 M L per beat into 75 beat per minute हो जाएगा। तो बीट और बीट, यहाँ बीट नीचे है, यहाँ बीट ऊपर है, तो ये आपस में कट जाएंगे, मात्र क्या रह जाएगा, एम एल पर जो हमारा मिनट है वो रह जाएगा। और जब हम लोग 70 और 75 को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये 5250 आ जाएगा। तो कितना हो गया, 5250 एम एल पर मिनट हमारा Cardiac Output होता है अगर हम लोग रेस्टिंग एडल्ट के बारे में बात करते हैं। और इसको अगर लीटर में कन्वर्ट करें तो कितना हो जाएगा, 5.25 लीटर पर मिनट Cardiac Output होता है एक रेस्टिंग एडल्ट का। तो आप लोगों को इसके बारे में तो पता ही होगा कि जो हमारा टोटल ब्लड वॉल्यूम है वो कितना होता है, वो अप्रॉक्सीमेटली जो एडल्ट मेल है उनमें हमें 5 लीटर के आसपास देखने को मिलता है। मतलब एडल्ट मेल के अंदर 5 लीटर टोटल ब्लड होता है। तो अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो ये जो Cardiac Output का वॉल्यूम है वो हमें टोटल ब्लड वॉल्यूम के इक्वल क्लोज देखने को प्राप्त होता है। तो यहाँ पे हम सिंपली कह सकते हैं कि जो हमारा इंटायर ब्लड वॉल्यूम है, पूरा पूरा ब्लड वॉल्यूम जो हमारे बॉडी के अंदर होता है, जो कि हमारे फ्लो होता है पल्मोनरी और सिस्टमिक सर्कुलेशन के थ्रू, वो हमें हर एक जो हमारा यहाँ पे मिनट है उसमें पल्मोनरी और सिस्टमिक सर्कुलेशन में फ्लो होते हुए देखने को प्राप्त होता है। मतलब पूरा का पूरा ब्लड हमारा हर एक मिनट में हमारे हार्ट में फिर से रिटर्न होता है, फिर से वो पंप होता है, फिर से रिटर्न होता है, फिर से पंप होते हुए देखने को प्राप्त होता है। अब अगर हम लोग देखें कि ये जो स्ट्रोक वॉल्यूम है और हार्ट रेट है उसको कौन-कौन से फैक्टर्स हमें यहाँ पे इंक्रीज़ करते हुए देखने को मिलते हैं, अफेक्ट करते हैं और Cardiac Output को इंक्रीज़ करते हैं। तो जब हम लोग हल्की फुल्की एक्सरसाइज हम लोग करते रहते हैं ड्यूरिंग द माइल्ड एक्सरसाइज, उस कंडीशन में क्या होता है, जो स्ट्रोक वॉल्यूम है हमारा कि एक बीट में कितना ब्लड हार्ट से बाहर निकल रहा है, वो हमें इंक्रीज़ होकर लगभग 100 एम एल पर बीट के आसपास हो जाता है, जो कि रेस्टिंग में कितना था, 70 एम एल पर बीट था। और वहाँ पे उसका जो हार्ट रेट है, जो कि जो रेस्टिंग थे एडल्ट उनके अंदर 75 था, वो 100 बीट पर मिनट के आसपास हमें देखने को मिलता है। और अगर हम लोग इसको इससे Cardiac Output को कैलकुलेट करें तो ये लगभग 10 लीटर पर मिनट के आसपास Cardiac Output होता है जब हम लोग माइल्ड एक्सरसाइज करते रहते हैं। लेकिन जब हम लोग इंटेंस एक्सरसाइज हम लोग करते हैं, बहुत ही हम लोग कठिन एक्सरसाइज जब करना स्टार्ट कर देते हैं, तेज़ी से करना स्टार्ट कर देते हैं, तो उस कंडीशन में जो स्ट्रोक वॉल्यूम है वो इंक्रीज होकर लगभग 130 एम एल पर बीट के आसपास हो जाता है और जो हमारा हार्ट रेट है वो वहाँ से और ज़्यादा एसेलरेट होकर 150 बीट पर मिनट के रेट से हमें हार्ट बीट होते हुए देखने को प्राप्त होता है। तो इस कंडीशन में जो हमारा Cardiac Output है वो और ज़्यादा इंक्रीज होकर लगभग ninety, nineteen point five litre पर मिनट के आसपास हमें Cardiac Output बढ़ते हुए देखने को प्राप्त होता है। तो इस तरीके से जब हम लोग हमारे बॉडी की एक्टिविटी इंक्रीज़ होती जाती है, जैसे जैसे वो इंक्रीज़ होती जाएगी Cardiac Output हमें बढ़ते हुए सिंपली देखने को प्राप्त होगा। तो ये तो Cardiac Output के बारे में बात हो गया। तो अगर एग्जाम में 5 नंबर में क्वेश्चन आता है तो स्टार्टिंग से लेकर के यहाँ तक आपको पूरा का पूरा इस प्लेस पे वो लिखना है। और अगर जो आपका क्वेश्चन है वो अगर आता है अप्रॉक्सीमेटली 2 नंबर में तो आपको Cardiac Output से स्टार्ट करना है। और आप अगर इस प्लेस तक भी वो लिख देंगे तो भी आपका काम हो जाएगा। थोड़ा बहुत और अगर आपको लिखना है तो आप लोग उसको यहाँ तक वो लिख सकते हैं। और अगर आपका क्वेश्चन 5 नंबर्स या उससे ज़्यादा में आता है तो आपको जो पूरा ही लिखने की आवश्यकता होगी। अब आइए हम लोग Cardiac Reserve के बारे में बात कर लेते हैं। तो जो हमारा वो रिजर्व है उसका क्या मतलब होता है, जो भी चीज़ बची हुई रहती है उसको हम लोग जो है बोलते हैं रिजर्व। तो कार्डियक में हार्ट में कितना ब्लड बचा हुआ रह जाता है, या हम कह सकते हैं कि हार्ट की जो मैक्सिमम कैपेसिटी है आउटपुट करने की, उसमें से अगर जब रेस्ट की कंडीशन में हम लोग का आउटपुट क्या है उसको माइनस कर दें तो वो हमारा Cardiac Reserve कहलाता है। तो आइए अगर हम लोग यहाँ पे सिंपली देखें तो जो Cardiac Reserve है इट इज़ द वो difference वो between a person's maximum cardiac output and cardiac output at the rest. तो जब हम लोग अगर सिंपली कहें तो किसी भी आदमी का जो मैक्सिमम Cardiac Output है, जब वो इंटेंस एक्सरसाइज वो कर रहा है, बहुत ज़्यादा एक्टिविटी कर रहा है, उस कंडीशन में उसका Cardiac Output कितना है, उसमें से अगर हम लोग वो रेस्ट की कंडीशन में जब है तो उसका Cardiac Output क्या है उसको अगर माइनस कर देते हैं तो वही हमारा यहाँ पे उसका Cardiac Reserve कहलाता है। तो इक्वेशन यहाँ पे क्या हो जाएगी, Cardiac Reserve is equal to maximum Cardiac Output minus rest Cardiac Output. और अगर हम लोग यहाँ पे सिंपली देखें तो जो हमारे एवरेज पर्सन्स होते हैं, हम लोग अगर अपनी बात करते हैं तो उस कंडीशन में हमारा जो Cardiac Reserve होता है वो लगभग हमारा जो रेस्टिंग Cardiac Output है उससे चार से पाँच गुना हमें यहाँ पे देखने को मिलता है। मतलब कि अगर हम लोग यहाँ बात करें कि अप्रॉक्सीमेटली पाँच लीटर के आसपास हमारा जो Cardiac Output है रेस्टिंग की कंडीशन में वो होता है, तो जब हम लोग अगर अपने हार्ट के मैक्सिमम आउटपुट को देखें तो वो अप्रॉक्सीमेटली जो रेस्टिंग है उससे हमें चार से पाँच गुना ज़्यादा देखने को मिलता है। अगर हम लोग जो है वो दौड़ना स्टार्ट कर दें, भागना स्टार्ट कर दें, एक्सरसाइज स्टार्ट कर दें, तो ये चार से पाँच गुना हमें इंक्रीज होते हुए जो वो देखने को प्राप्त होता है। और अगर हम लोग टॉप एथलीट्स के बारे में बात करते हैं, वो लोग जो, जो एथलीट्स होते हैं उनका जो Cardiac Reserve होता है वो उनके रेस्टिंग Cardiac Output का लगभग सात से आठ गुना हमें देखने को मिलता है, क्योंकि वो अपनी जो प्रैक्टिस वगैरह है उसको वो डेली करते रहते हैं, तो उनकी जो कैपेसिटी है वो धीरे-धीरे इंक्रीज़ होती जाती है और उनका जो Cardiac Reserve है वो कार्डियक जो रेस्ट Cardiac Output है उससे सात से आठ गुना तक हमें ज़्यादा देखने को प्राप्त होता है। बट हमारे ऐसे पीपल्स जिनके अंदर सीवियर हार्ट डिजीज़ वगैरह होती है, उनके अंदर Cardiac Output हमें काफ़ी कम देखने को मिलता है या उनके अंदर हमें कार्डियक आउट जो रिज़र्व है वो बिल्कुल भी देखने को प्राप्त नहीं होता है। तो उस कंडीशन में क्या होता है, ऐसे हमारे जो पीपल्स हैं जिनके अंदर सीवियर हार्ट डिजीज़ होती है, वो अपने जो उनका डेली लाइफ के सिंपल टास्क होते हैं उनको भी वो आसानी से कर नहीं पाते हैं। हल्का सा अगर उन्होंने एक तरह से वो सीढ़ी वो चढ़ा, कोई मेहनत का काम किया, तो क्या होता है कि वो जो उनको वहाँ पे हाँफने लगेंगे, उनको और दिक्कत स्टार्ट हो जाएगी, उनका जो Cardiac Reserve है वो लगभग जीरो हो जाता है या बहुत कम रह जाता है। तो इस तरीके से जो अगर हम लोग जो एवरेज पर्सनस हैं उनको देखें तो उनका जो Cardiac Reserve है वो Cardiac Output का चार से पाँच गुना होता है। जो टॉप एथलीट है उनका सात से आठ वो गुने के आसपास हमें वो देखने को मिलता है। और वो पर्सन जो कि उनके सीवियर हार्ट डिजीज़ होती है उनका जो Cardiac Output है वो हमें काफ़ी कम या जीरो के आसपास भी देखने को प्राप्त हो सकता है। तो I think so जो Cardiac Output है वो भी आप लोगों को अच्छे से क्लियर हो गया होगा और Cardiac Reserve भी आप लोगों को अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अगर अभी भी कहीं कोई कन्फ्यूज़न है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस टॉपिक का पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और हमारे ऐप को भी इंस्टॉल करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.